Hello friends, welcome back to my channel. इस मॉडर्न और भागदौड़ वाली लाइफस्टाइल के बीच खुद को फिट रखना एक अपने आप बड़ा चैलेंज है, लेकिन कहते हैं ना, कोशिश करने से कुछ भी नामुमकिन नहीं है। कुछ लोग हैं जो खुद को फिट रखने के लिए हमेशा कुछ ना कुछ अलग करते रहते हैं। आज हम आपको खजूर के फ़ायदे के बारे में बताएंगे, जिसे आप अपनी डाइट में शामिल करेंगे तो शरीर की सभी छोटी बड़ी बीमारी से आपको छुटकारा मिल जाएगा। ड्राई फ्रूट्स पोषण से भरपूर होता है, जो आपको सेहत को दुरुस्त रखने के साथ साथ हेल्दी भी रखते हैं। खजूर में नेचुरल मिठाई होता है, जो तो अगर आप चीनी छोड़ना चाहते हैं तो उसकी जगह आप खजूर का इस्तेमाल कर सकते हैं। खजूर भिगो भिगोकर खाने का फ़ायदा। भिगाए हुए ख, हुए खजूर को खाने से उन्हें पचाना भी आसान हो जाता है। अगर आप खजूर का स्वाद लेना चाहता है और उसके पोषक तत्व भी पाना चाहते हैं तो खाने से पहले रात में आठ से दस घंटे के लिए उसे भिगोकर रख दें। खजूर खजूर में कई तरह के पोषक तत्व होते हैं, जैसे carbohydrate, protein, fibre, vitamin K, vitamin B, potassium, magnesium, iron, calcium, manganese, zinc आदि। ये सभी पोषक तत्व हमें कई रोगों से बचाने का काम करता है। आइए जानते हैं खजूर खाने से शरीर को किस किस तरह के फायदे मिलेंगे।
नंबर वन, रोज़ाना खजूर खाने से आपको कब्ज से राहत मिलेगी। नंबर टू, बढ़े हुए कोलेस्ट्रॉल को कम करने में मदद मिलेगी। Number three, blood pressure control में आएंगे। हड्डियां मजबूत रहेगी। मस्तिष्क के कार्यों में तेजी आएगी। थकान और कमजोरी से छुटकारा मिलेगा। एनीमिया के रोगियों के लिए फायदेमंद है खजूर। नंबर एट, बवासीर की समस्या को ख़त्म करने में मददगार है खजूर। नंबर नाइन, त्वचा और बालों के लिए भी बहुत फायदेमंद है। नंबर टेन, शारीरिक ताकत और स्टेमिना बढ़ाने में मददगार है खजूर। नंबर इलेवन, हृदय की हृदय को हेल्दी रखते हैं, हेल्दी रखता रखता है। पुरुष और महिला दोनों की यौन शक्ति बढ़ाने में का काम करता है खजूर। आज का वीडियो यही तक है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर comment कर दीजिएगा। आज के वीडियो पर लगते तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।